वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम देखने वाले हैं वर्कशीट नंबर 18 जो कि है क्लास टेंथ की 14th of August की वर्कशीट है। इस वर्कशीट के अंदर हम पहले देखेंगे मैथ्स, फिर science और फिर हिंदी। मैथ्स का जो टॉपिक है उसके अंदर हम एपी का जो टॉपिक है वो हम कंटिन्यू कर रहे हैं। लास्ट वीडियो में हमने एपी को इंट्रोड्यूस करके देखा था। आइए चलते हैं इसके अंदर जो क्वेश्चन दे रखे हैं, जैसे कि ये क्वेश्चन सबसे पहले इसको हम देखेंगे और सारे सारे क्वेश्चन देखेंगे हम बोर्ड पे, और इसके बाद हम देखेंगे ये जो नीचे दिए गए क्वेश्चंस हैं उनको। और ये जितने भी स्टेटमेंट क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं आप इनको खुद ट्राई करें इन इस वीडियो को देखने के बाद। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आइए चलते हैं सीधा बोर्ड की तरफ।
वेलकम स्टूडेंट्स, ये हमारा एपी का पहला क्वेश्चन है जिसके अंदर पूछा गया है कि ये जो सीरीज़ दे रखी है क्या वो एपी है। हमने लास्ट वर्कशीट में भी देखा था कि एपी को चेक कैसे करते हैं, उम्मीद करता हूँ आपको याद होगा। तो एपी को चेक करने का जो तरीका होता है वो हम पहले डी निकालते हैं, और डी का फॉर्मूला होता है A two minus A one, मतलब दूसरी टर्म, ये ए वन हो गया, ये ए टू, ये ए थ्री, ये ए फोर, ए फाइव, मतलब पद एक या फिर first term, second term, third term, fourth term, इसी तरीके से चलता रहता है। तो A two minus A one, ten minus seven, three. तो अगर हमें ए पी बतानी है तो कम से कम दो या तीन बार हमें डी निकालना चाहिए। डी का मतलब होता है common difference. So A three minus A two, तो ए थ्री क्या है तेरह, माइनस ए टू क्या है दस, तीन। इसी तरीके से A four minus A three, सोलह माइनस तेरह, तीन। तो सब जगह पे तीन आ रहा है, तो हम लिख देंगे yes it is an A P. तो ये ए पी हो गया। दूसरी चीज़ उसने मांगी थी ए निकालो, ए तो हमें पता है कि सेवन है, और उसने डी मांगा था वो थ्री हो गया। तो हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर हो गया। अब ये जो नीचे प्रैक्टिस वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो हम कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है A plus fifteen D equals to hundred, find N. अब हमने लास्ट वीडियो में हमने देख लिया था कि ए एन का फॉर्मूला क्या होता है। ए एन का जो फॉर्मूला होता है मतलब एनथ टर्म, इसको क्या बोलते हैं, एनथ टर्म का जो फॉर्मूला होता है A plus N minus one D. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है। <clears throat> लास्ट वीडियो में हमने इसको देखा था कैसे ड्राइव करते हैं। अगर कोई डाउट हो इसके रिगार्डिंग तो ज़रूर पूछ लें, बिकॉज ये यूज़ होगा बहुत ज़्यादा। तो अगर ये ध्यान से देखें तो ये जो फॉर्म है वो सेम है। ये क्या ए एन है, ये क्या ए प्लस, ये क्या है एन माइनस वन, ये क्या डी। तो इसका मतलब एन माइनस वन मुझे कहाँ से मिलेगा, पंद्रह से। तो मैं यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ, n minus one equals to पंद्रह। देखो मैच कर रहा नहीं कर रहा, ए से ए मैच कर गया, डी से डी मैच कर गया, प्लस से प्लस मैच कर गया, ए एन से हंड्रेड मैच कर गया। तो एन माइनस वन क्या हो गया, पंद्रह। तो एन क्या हो गया, वन उधर जाएगा तो हो जाएगा सोलह। तो आंसर क्या हो गया इसका, सिक्सटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक एपी दे रखा है, उन्होंने बोला है कि ये एक एपी है, फाइंड टेंथ टर्म। अब ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। अब ये फॉर्मूला लगाने से पहले हमें यहाँ पे देखो क्या है, ए चाहिए। तो ए क्या होता है, पहला टर्म माइनस फोर्टी थ्री। दूसरी चीज़ हमें चाहिए होती है डी, डी ठीक है, डी क्या होता है, इन दोनों को माइनस करके minus thirty seven minus minus forty three, A two minus A one, so minus thirty seven plus forty three. ये इंटीजर्स का है, तो अगर नहीं आता हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, इंटीजर्स आने चाहिए। थर्टी सेवन कितना हो गया, छः, सिक्स हो गया आंसर। तो डी हमारा क्या आ गया, सिक्स आ गया। अब ए एन का फॉर्मूला, हमें कौन सी टर्म चाहिए, टेंथ टर्म। यहाँ पे एनथ टर्म का फॉर्मूला है, तो टेंथ टर्म का जो फॉर्मूला होता है ए टेन, ए एन की जगह पे ए टेन लिखा, तो A plus N minus one मतलब ten minus one nine D, ये तरीका हो गया है लिखने का। ए क्या है, minus forty three plus nine, D क्या है six, so minus forty three इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी फोर। तो इसको सॉल्व कर देंगे, minus forty three plus fifty four कितना हो गया, सात और चार ग्यारह, इलेवन। तो आंसर हो गया इसका, जो टेंथ टर्म होगा वो होगा ग्यारह। तो A ten equals to eleven. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूछा है n can be negative, true और फॉल्स। तो आप खुद बताएं एन क्या है। एन एक पोजीशन है। देखो आपकी कोई पोजीशन क्लास में होगी, आप फर्स्ट पोजीशन पे हो सकते हो, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ। क्या कभी ऐसा होता है कि आपकी कोई पोजीशन नेगेटिव आ जाए, मतलब माइनस वन, मतलब इतना गंदा परफॉर्म करोगे माइनस में आ जाए? ऐसा नहीं हो सकता। आप या तो लास्ट पोजीशन पे हो गए या तो फर्स्ट पोजीशन पे हो गए, आप कोई ना कोई पोजीशन पॉजिटिव में हो गए। तो n can be negative, no, तो इसका आंसर क्या हो गया, फॉल्स। ठीक है, लेकिन इसके बाद मैं और एक चीज़ समझाना चाहूँगा। कई बार होता है n can be in common decimal या फ्रैक्शन, वो भी गलत है। क्या आपकी पोजीशन डेसिमल में हो सकती है कि आपकी पोजीशन 3.5 आई है? ऐसा नहीं होता। या तो आप सेकंड आओगे या तो थर्ड आओगे या फोर्थ आओगे। तो या तो आप होल नंबर में आओगे तो n can not be in fraction. तो हम यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ ये चीज़, ये क्वेश्चन में नहीं पूछी, कांट बी इन फ्रैक्शन, और डेसिमल और नेगेटिव, ठीक है, ये नहीं हो सकते। एन की वैल्यू ये नहीं हो सकती। एन की वैल्यू क्या हो सकती है? सिर्फ होल नंबर, मतलब 1 2 3 4 100 लाख करोड़ कुछ भी हो सकती है, लेकिन पॉजिटिव होगी और होल नंबर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उसने ए दे दिया, ए ट्वेल्व दे दिया, तो ए ट्वेल्व का जो फॉर्मूला है वो इसकी मदद से मैं अगर निकाल लूँ क्या होगा, ए प्लस इलेवन डी, बारह है तो एक कम, इक्वल टू वन ट्वेंटी फोर। हमें डी निकालना है, तो ए की वैल्यू दे रखी है चौदह, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, तो चौदह plus eleven D equals to one twenty four, चौदह उधर जाएगा, eleven D equals to one twenty four minus fourteen, so D equals to कितना हो गया, एक सौ दस अपॉन ग्यारह, ये आ गया दस। तो वहाँ पे ऑप्शन दे रखा था, जहाँ पे ऑप्शन टेन हो उसको आप टिक कर देना। आज की वीडियो में इतना ही। मैथ्स के रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप क्वेश्चन पूछ लें, वहाँ पे कुछ स्टेटमेंट क्वेश्चंस आपको दे रखे हैं, उनको प्रैक्टिस करें। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताएं, उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो एक बना दूंगा। अभी चलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट की तरफ।
हाय स्टूडेंट्स, science की वर्कशीट देख लेते हैं। एटीन्थ वर्कशीट है 14th August की। इसके अंदर हम इलेक्ट्रिसिटी का टॉपिक कंटिन्यू कर रहे हैं, जिसके अंदर हम देखने वाले हैं Ohm's law. Ohm's law George Simon Ohm ने दिया था। ये एक जर्मन फिजिस्ट थे। इन्होंने रिलेशनशिप बताया था इलेक्ट्रिक करंट और पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में। तो आइए चलते हैं, इसको थोड़ा सा अच्छे ढंग से समझ लेते हैं ओम्स लॉ होता क्या है। ओम्स लॉ जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं इमेज की तरह बिल्कुल इस तरीके का है। ओम्स लॉ बेसिकली रिलेशनशिप बताता है वोल्टेज, एम्पियर और ओम्स के बीच में। बेसिकली वोल्टेज हो गया आपका पोटेंशियल डिफरेंस और एम्पियर हो गया आपका करंट और ओम हो गया रेजिस्टेंस। तीनों को थोड़ा अच्छे से पहले समझने की कोशिश करते हैं। अगर आपको कोई चीज़ एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट अगर फ्लो करानी है, सपोज करो ज़मीन के अंदर पानी है और उसको आपको अपनी मोटर के अंदर लेके जाना है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, ओके, नीचे से ऊपर तक, तो बीच में आपको चाहिए मोटर। मोटर उसको फ्लो कराती है, मोटर उसको धक्का देती है। तो वोल्टेज जो होता है वो उसको धक्का देता है करंट को। करंट वायर के अंदर ऑलरेडी होता है, जैसे कि आप ये वायर देख पा रहे हैं। वोल्टेज क्या करता है, उसको धक्का देता है। जब आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी आती है, बेसिकली करंट आता है, तो वो कैसे लेकर आता है वायर से, वोल्टेज पीछे से धक्का देता हुआ आता है। अब आपके घर में ये करंट भागता हुआ आता है और अप्लायंस के अंदर चला जाता है और अप्लायंस इसको यूज कर लेते हैं। बट आज की डेट में तो नहीं, पहले बहुत ज़्यादा होता था कि वोल्टेज बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करती थी।
वोल्टेज बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करती थी। इसका मतलब ये हो गया कि बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे इस तरीके से रहती थी, कभी ज़्यादा कभी कम। तो इस वजह से क्या होता था कि आपके अप्लायंसेज उसको झेल नहीं पाते थे और वो उसमें क्या कहा जाता था, दिक्कत हो जाती थी, ख़राब हो जाते थे। तो उसके लिए हमें क्या एक स्पेशली अप्लायंस लेना पड़ता था, स्टेबलाइज़र। ओके, स्टेबलाइज़र उसको क्या करता था, जो करंट ऊपर नीचे आ रहा है और उसको बॉक्स के अंदर वो जाता था, तो उसके बाद वो न्यूट्रल हो जाता था, इस तरीके से न्यूट्रल होके निकलता था, मतलब एक बैलेंस्ड फॉर्म में निकलता था। तो उससे उसका क्या काम है, ये रेजिस्टेंस का काम है। हो गई, ये डेफिनेशन हो गई ओम्स लॉ की। तो बेसिकली ओम्स लॉ क्या होता है, इन तीनों के बीच में रिलेशनशिप होता है। आइए चलते हैं, इसको समझ लेते हैं और एक बेटर तरीके से। यहाँ पे जैसे है करंट फ्लो कर रहा है फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव, तो अगर पोटेंशियल डिफरेंस अगर ज़्यादा होगा, पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब हो गया वोल्टेज, अगर वोल्टेज ज़्यादा होगी तो करंट क्या होगा, ज़्यादा फ्लो होगा। बहुत ही सिंपल तरीका है, assuming other factors to be constant. ये ध्यान रखना, अदर चीज़ें जो है मटेरियल और वो सब, सब टेम्परेचर वो सब भी इम्पैक्ट डालते हैं, बट अभी हम उसके ऊपर नहीं जाएंगे। तो अगर पोटेंशियल डिफरेंस मतलब वोल्टेज ज़्यादा हुई तो आपका क्या होगा, करंट भी ज़्यादा होगा। अगर वोल्टेज कम हुई तो आपका करंट भी कम फ्लो करेगा। तो ये हमने हमने इमेज में भी देख लिया था ये चीज़। अब उसी तरीके से रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस को हम इस तरीके से डिपिक्ट करते हैं, ठीक है। अब रेजिस्टेंस मैंने आपको बताया कि आपका स्टेबलाइजर होता है वो एक तरीके से रेजिस्टेंस क्रिएट करता है। रेजिस्टेंस ज़रूरी क्यों है वो भी मैंने आपको बता दिया। अगर रेजिस्टेंस ना हो तो क्या होगा, वोल्टेज अगर ज़्यादा हो जाएगी तो आपके अप्लायंसेज हो जाएंगे ख़राब, तो इसको भी ध्यान रख लें। तो रेजिस्टेंस होनी चाहिए लेकिन सही मात्रा में होनी चाहिए। अगर रेजिस्टेंस ज़्यादा होगी, जितना ज़्यादा इसके अंदर रेजिस्टेंस हुआ वायर में, उतना करंट कम फ्लो करेगा। तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट होते हैं। तो यहाँ पे देखें, करंट आई से रिप्रेजेंट करते हैं हम, आई क्या है, करंट है, ओके, और रेजिस्टेंस आर से। तो ये होता प्रोपोर्शन का साइन, आपने मैथ्स में भी पढ़ा होगा, ठीक है। तो करंट और रेजिस्टेंस इनवर्सली प्रोपोर्शनेट होते हैं, मतलब जितना ज्यादा रेजिस्टेंस होगा उतना कम करंट होगा। वेयर एज यहाँ पे हमने पढ़ा था ये दोनों के दोनों इकट्ठे बढ़ते हैं, अगर वोल्टेज ज्यादा होगी तो करंट भी ज्यादा होगा। तो अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें आई और वन अपॉन आर को, तो ये देखें ये हमारे पास करंट का रिलेशनशिप आ जाएगा। तो ये रिलेशनशिप है current is equals to voltage upon resistance, I equals to V upon R. Basically Ohm's law इसी के बारे में बात करता है। आइए चलते हैं वापस वर्कशीट की तरफ।
तो वर्कशीट में आपने ऊपर देख लिया ओम्स लॉ की डेफिनेशन, वो हमने अच्छे से वहाँ पे समझा भी दी है। तो यहाँ पे कुछ बातें करी गई हैं। तो ये इसका यूनिट है, वोल्ट का वी होता है, ओके, करंट का एम्पेयर होता है और रेजिस्टेंस का ओम होता है। और ये हमने अभी यहाँ पे समझा भी दिया कि ये फॉर्मूला कैसे आया। आप इसको फॉर्मूले को याद कर देखो डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी है, सेम चीज़ वो बार बार लिख रहे हैं। I equals to V upon R लिखें या R equals to V upon I लिखें, बात सेम ही है। हमने I equals to V upon R लिख दिया। अब वन ओम, ओके, अब मैंने इसको ओम की अगर मैं one ohm equals to one volt upon one ampere, तो अगर यहाँ से अगर देखें R equals to V upon I, R equals to V upon I, तो आर क्या है, ओम, तो one ohm equals to one volt upon one I, I का मतलब एम्पियर। तो डेफिनेशन आपसे अगर ये पूछ लेगा तो यहीं से डेफिनेशन आ जाएगी। तो ऐसा यूनिट रेजिस्टेंस की क्या होती है, ओम होती है। तो ये बहुत सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस हो जाते हैं जिनको आप थोड़ा सा डेफिनेशन की फॉर्म में, उस इमेज की फॉर्म में याद कर लेंगे तो मजा आ जाएगा। अब यहाँ पर एक ग्राफ दे रखा है, यहाँ पे नाइक्रोम वायर की बात करी गई है। नाइक्रोम वायर क्या है, एक एलॉय है जो रेजिस्टेंस के लिए यूज करी जाती है बेसिकली। तो यहाँ पे ग्राफ दे रखा है किस तरीके, और मैंने आपको बताया था कि पोटेंशियल डिफरेंस जितना ज़्यादा बढ़ेगा, पोटेंशियल डिफरेंस मतलब वोल्टेज जितना ज़्यादा बढ़ेगी करंट भी उतना ज़्यादा बढ़ेगा। तो यहाँ पे ग्राफ दे रखा है, इसमें ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है, हमने समझ लिया है। आगे चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। ओके, स्टेट ओम्स लॉ, ये हमने यहाँ पे दिखा दिया आपको, और ये यहाँ पे आपको वर्कशीट में भी दिखा देते हैं। ये रहा ओम्स लॉ, ये रहा। फिर दोबारा समझना हो तो वीडियो बैक करके फिर दोबारा समझ लेते हैं। What is the relationship between I V R, तो आई वी आर के बीच में क्या रिलेशनशिप है, आप ये लिख सकते हो या ये भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में से आप कुछ भी लिखते हैं। Draw the graph of between V and I, V and I के बीच में आप ये वाला कर सकते हैं ग्राफ। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। If the resistance of an electric current is increased, मतलब रेजिस्टेंस बढ़ रहा है, ध्यान रखें आर बढ़ रहा है, तो वो पूछ रहा है तो करंट को क्या होगा। तो मैंने आपको बताया था अगर रेजिस्टेंस मतलब वो वायर ये वाली जो है वो बढ़ जाएगी तो करंट क्या फ्लो करना हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो if the resistance of an electric circuit is increase the current will get reduce as the current and resistance are inversely proportional to each other. और यहाँ पर हमने इसको यहाँ पर डायग्रामेटिकली या फॉर्मूले में भी हमने आपको समझा दिया।
क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं, what is the voltage in the given circuit. तो वोल्टेज और यहाँ पर आपको करंट दे दिया और यहाँ पे आपको रेजिस्टेंस दे दिया। तो वोल्टेज निकालना है तो हम ये वाला फॉर्मूला निकाल लेते हैं, voltage equals to I into R. I क्या है टू और रेजिस्टेंस क्या है thirteen. So two multiply by thirteen कर देंगे तो कितना आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स। सो ट्वेंटी सिक्स, लेकिन हमें क्या निकालना था वोल्टेज, और वोल्टेज का यूनिट क्या होता है वी, तो मेक श्योर यहाँ पर वी जरूर लिख दें। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, if voltage is ten, मतलब वी जो है आपको टेन दे दिया, ठीक है, तो अब यहाँ पे लिख दें V equals to ten, ten V, ठीक है, यहाँ पर लिखने में दिक्कत है, आप अपने नोटबुक में साफ साफ लिखें। एंड फाइव ओम मतलब रजिस्टर कितना है, रजिस्टर आपका हो गया फाइव, और ओम का सिंबल इस तरीके से बन जाता है, ये वाला जो सिंबल है आप ये बना सकते हैं, आ, ये बनाने की कोशिश कर रहे हैं, कोई बात नहीं। व्हाट इज द करंट, अब करंट निकालना है, हमें पता है I equals to V upon R. अब मैं इन दोनों को डिवाइड कर दूंगा तो आंसर आ जाएगा टू। अब I किस में नापते हैं, एम्पेयर में, करंट जो है ये एम्पेयर में, देखें तो हम यहाँ पे लिख देंगे two ampere, T A. Next आ जाता है define one ohm. So one ohm is defined as the resistance of a conductor with the potential difference of one. So potential difference of one applied to the end through one ampere current flow. So one ampere current flow होता है, देखो सब जगह पे वन वन है, तो बस इसको ये ध्यान रखना है कि वन वोल्ट होता है, वन एम्पेयर फ्लो होता है, जिसके अंदर वन रेजिस्टेंस प्रोड्यूस होता है। तो ये आपका हो गया वन ओम की डेफिनेशन, और यहाँ पे फॉर्मूला और ऐसा यूनिट भी आप ज़रूर लिखते हैं। तो science के वर्कशीट में इतना ही, अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट वर्कशीट हिंदी की तरफ।
हेलो स्टूडेंट्स, आइए अब आपकी हिंदी की वर्कशीट देख लेते हैं। आपकी हिंदी की वर्कशीट है कार्यपत्रक नंबर 18। ये 14 August यानी कि फ्राइडे की वर्कशीट है ये आपकी। तो इस वर्कशीट में आपको लिखना है एक मैसेज, यानी एक संदेश आपको लिखना है, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो जल्दी से देख लेते हैं कि वर्कशीट में क्या है।
संदेश शब्द की उत्पत्ति संस्कृत से मानी गई है। तो ये समझा गया है कि जो ये शब्द है संदेश, ये संस्कृत भाषा से आया गया है, जिसका अर्थ है खबर या समाचार प्राप्त करना। तो संदेश का अर्थ है कोई समा, समाचार या खबर प्राप्त करना या मिलना। जब कोई व्यक्ति किसी कारणवश किसी दूसरे व्यक्ति से सीधे बात नहीं कर सकता है, तब वह कोई जानकारी या समाचार या खबर संदेश के जरिए दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाता है। तो पुराने जमाने में जब फोन्स नहीं हुआ करते थे, टेलीफोन्स नहीं होता था और डेफिनेटली मोबाइल्स नहीं होते थे और व्हाट्सएप तो बिल्कुल नहीं होता था, तो उस टाइम में संदेश ऐसे ही भेजे जाते थे और जल्दी से जल्दी कोई अगर आपको जानकारी या समाचार या कोई खबर पहुंचानी है तो संदेश के माध्यम से, संदेश के जरिए दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाया जाता था। पर आज के टाइम में जब हमारे पास फोन्स भी हैं, मोबाइल भी हैं और सारे मैसेंजर सर्विसेज भी हैं, फेसबुक है, व्हाट्सएप है और बहुत सारी और ऐप्स भी हैं जहाँ पे हम एक दूसरे को मैसेज भेज सकते हैं और वो भी इंस्टेंट मैसेज भेज सकते हैं। तो ऐसे में इस तरह से संदेश लिखना थोड़ा कम हो गया है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये यूजफुल नहीं है। तो बहुत ऐसी सिचुएशंस आती हैं जब आप ये सारी जो सर्विसेज हैं टेलीफोन की या मोबाइल नेटवर्क्स की, ये सर्विसेज आप यूज नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे में संदेश जो है, ये छोटा सा एक नोट बना देना या ये लिख देना, वो बहुत यूजफुल होता है। खासकर ये आप यूजफुल देखोगे तब होता है जब मानिए कि आप घर से कहीं बाहर जा रहे हैं और आपको अपने पेरेंट्स को एक नोट छोड़कर जाना है कि मैं यहाँ यहाँ गया हुआ हूँ, तो एक मैसेज लिखने या उसमें क्या पता आपकी पेरेंट्स के पास उस वक्त फोन नहीं है या कोई भी रीजन है या मोबाइल का नेटवर्क नहीं है, किसी भी रीजन से आप जल्दी से एक नोट लिखकर और उसे वहां पर घर पे लगाकर जा सकते हैं। या फिर वहीं किसी का फोन आया, आपने अटेंड किया, लेकिन जिसके लिए वो फोन आया था वो वहां पर नहीं है, तो ऐसे में जो भी फोन का मैसेज है आप फटाफट से उसे मैसेज को एक नोट बनाकर एक संदेश की तरह लिखकर आप जिसके लिए भी वो मैसेज है, संदेश है, उसके लिए आप छोड़ सकते हैं। तो ऐसे संदेश अभी भी काफी यूजफुल है। खासकर टेक्नोलॉजी का कोई भरोसा नहीं है, कब है कब नहीं, तो ऐसे सिचुएशन में अभी भी ये संदेश, ये मैसेजेस यूज होते हैं। तो आगे देख लेते हैं इसमें आपको संदेश लेखन के बारे में क्या बताया है। तो संदेश किसी व्यक्ति विशेष या किसी समूह द्वारा किसी व्यक्ति विशेष या समूहों को दिए जा सकते हैं। तो कोई एक इंसान बहुतों को या एक समूह, एक ग्रुप और ग्रुप्स को या व्यक्ति को ये संदेश लिख सकता है। ये संदेश लिखित या मौखिक दोनों हो सकते हैं, तो आप लिखकर भी इसे दे सकते हैं और आप बोलकर भी इसे दे सकते हैं। संदेश सुखद और दुखद दोनों तरह के होते हैं। कोई भी संदेश व्यक्तिगत व सामूहिक हो सकता है। तो ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ हैप्पी मैसेजेस भेजेंगे तो संदेश जो होते हैं, मैसेजेस जो हैं वो अच्छे बुरे, खुशी देने वाले और दुख देने वाले हर तरह के हो सकते हैं। साथ ही साथ आप पर्सनल मैसेजेस भी भेज सकते हैं लोगों को, व्यक्तिगत मैसेजेस और ग्रुप मैसेजेस भेज सकते हैं, आप सामूहिक मैसेजेस भी भेज सकते हैं।
संदेश लेखन के वक्त निम्न बातों बातों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए। तो आपको यहाँ पर कुछ स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं, तो मैसेज लिखते टाइम आपको इन 11 बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए। तो जल्दी से ये आ, बातें भी देख लेते हैं ये क्या है। तो सबसे पहली बात यहाँ पर आ, लिखी गई है, सबसे पहले संदेश को किसी सीमा रेखा जैसे बॉक्स या गोले के अंदर लिखा जाना चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपके एग्जाम में भी ये संदेश लेखन आता है तो सबसे पहले आप ये बॉक्स जरूर बनाएंगे। तो आ, हम ऐसा क्या, तो ऐसे में मैं ये कहूंगी कि सबसे पहले आप मैसेज लिखिए, अपना संदेश लिखिए और थोड़ा इस तरह से लिखिए कि उसके चारों तरफ बॉक्स बना पाए, और फिर मैसेज लिखने के बाद उसके चारों तरफ आप बॉक्स बनाइए। अगर पहले बॉक्स बनाएंगे और उसके अंदर मैसेज लिखेंगे तो हो सकता है कि वो बॉक्स के बाहर चला जाए या आप ढंग से मैसेज को लिख ना पाए। तो पहले मैसेज लिखिए और उसके बाद बॉक्स लेकिन जरूर बनाएं, बॉक्स बनाना भूले ना। तो या तो आप बॉक्स बना सकते हैं या आप एक गोला भी बना सकते हैं। तो अगेन एग्जाम में अगर आप ये अटेम्प्ट कर रहे हैं तो मैंने ये देखा है कि बॉक्स बनाना ज्यादा ईजी होता है, गोला एकदम से सही गोला नहीं बन पाता है, तो आप प्रेफरेबली बॉक्स बनाएं। संदेश की शुरुआत में संदेश शब्द अवश्य लिखें, उसके बाद दिनांक, समय अवश्य लिखें। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप उसमें ये शब्द संदेश जरूर लिख रहे हैं। तो यहाँ पर आपको एक उदाहरण भी दिया गया है, तो आप अपने मैसेज का टाइटल भी दे सकते हैं, जैसे कि जन्म दिवस पर शुभकामना संदेश, यहाँ पर ये टाइटल दिया हुआ है, तो आप चाहें तो ये भी लिख सकते हैं, नहीं तो आप सिर्फ संदेश भी लिख सकते हैं, लेकिन ये शब्द संदेश होना बहुत जरूरी है। उसके बाद आप यहाँ पर दिनांक और समय, दिनांक मतलब डेट और समय मतलब टाइम, जिस टाइम पर ये मैसेज लिखा गया है वो टाइम और डेट, दिनांक आप जरूर लिखेंगे। फिर मुख्य विषय का कम लेकिन प्रभावशाली शब्दों में वर्णन करें। तो उसके बाद जो टॉपिक है जिसके ऊपर आपने मैसेज लिखा है, संदेश लिखा है, वो आपको बहुत कम शब्दों में लिखना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको कम शब्दों में लिखना है, लेकिन ऐसे शब्द आप यूज करेंगे कि वो कम शब्दों में भी आपकी बात जो है वो अपना प्रभाव दिखा सके। तो आप ऐसे लिखेंगे कि कम शब्दों में भी बड़ी बात कही जा सके। अंत में संदेश लिखने वाले का नाम अवश्य लिखें। तो अगेन जैसे आप ये सैंपल में यहाँ देख सकते हैं कि एंड में जिसने संदेश लिखा है, जिसने ये मैसेज लिखा है, उसका नाम यहाँ पर, यहाँ पर कामिनी लिखा है तो उसका नाम यहाँ पर जरूर लिखें। आगे आपका लिखा है संदेश लेखन की शब्द सीमा 30 से 40 शब्द के बीच में होनी चाहिए। तो अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें वर्ड लिमिट होती है। तो ये जो है, ये जो आपका संदेश का जो एक्चुअल जो मैसेज है, आपका संदेश है, ये 30 से 40 शब्दों के बीच में होना चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि 30 से कम आप लिखेंगे, कम से कम 3 होने चाहिए और ज्यादा से ज्यादा 40 शब्द, शब्द वर्ड्स। ओके, तो ये वर्ड्स पे आप फोकस करेंगे, आप एक्चुअली इन्हें गिन सकते हैं। ये 40 से कम वर्ड्स में ये लिखना है।
अगर चित्रों का उपयोग करना उचित लगे तो विषय अनुसार किया जा सकता है। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर कोई पिक्चर भी बना सकते हैं, लेकिन वो सब्जेक्ट से रेलेवेंट होना चाहिए, जो आपका मैसेज है उससे कनेक्टेड होना चाहिए। अगर शायरी, दोहे, श्लोक या कविता की आवश्यकता हो तो प्रयोग कर सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आप अपने संदेश में कोई शायरी लिखें, आपको कोई दोहा याद आ रहा है, कोई श्लोक याद आ रहा है, या कोई एक स्लोगन याद आ रहा है या कविता याद आ रही है, तो आप वो भी लिख सकते हैं। जैसे अगेन इस सैंपल में यहाँ लिखा है, क्योंकि ये बर्थडे विशेज हैं, जन्म दिवस की शुभकामना है, तो आप यहाँ पर लिखा है तुम जियो हजारों साल, साल के दिन हो पचास हजार। तो ये यहाँ पर एक तरह से गाने की पंक्तियां यहाँ पर यूज की गई हैं। तो आप भी वो विषयानुसार, तो सब्जेक्ट के से रेलेवेंट होना चाहिए, तो आप वो जरूर लिख सकते हैं। संदेश में रचनात्मक और सृजनात्मकता होनी चाहिए। तो जो आपका मैसेज जो है वो क्रिएटिव होना चाहिए, ऐसे नहीं कि कुछ भी शब्द उठा के आपने लिख दिए। आपके मैसेज में एक सृजनात्मकता होनी चाहिए, क्रिएटिविटी होना चाहिए, कुछ अच्छा लिखा होना चाहिए। संदेश सरल व संक्षिप्त शब्दों में प्रभावशाली व विषय के अनुसार लिखा जाना आवश्यक है। तो अगेन ये बात हमने पहले ही कही है कि जो आपका मैसेज है वो इजी लैंग्वेज में हो, बहुत ही सुपर डिफिकल्ट लैंग्वेज आपको नहीं लिखनी है। साथ ही वो संक्षिप्त शब्द, मतलब कि बहुत शॉर्ट वर्ड्स, बहुत कम शब्दों में वो लिखा जाए और कम शब्दों में भी वो बहुत सी बात कह पाए, ऐसा आपको लिखना है। और साथ ही सब्जेक्ट के रेलेवेंट होना चाहिए, तो जो भी मैसेज का आपका जो मेन टॉपिक है उसके रेलेवेंट ये होना चाहिए। विषय के अनुसार रंगों का भी प्रयोग किया जा सकता है। तो अगर आप चाहें तो उसे थोड़ा कलर भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। जैसे ये टाइटल में इन्होंने ब्लू यूज किया है, उसके बाद ये कोटेशन में उन्होंने रेड यूज किया है, तो आप चाहें तो ऐसे यूज कर सकते हैं। तो अगर आप एग्जाम में इसे अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आप ये कर सकते हैं कि ऊपर जो शब्द संदेश है वो ब्लैक में लिख सकते हैं, ब्लैक पेन से, वहीं कोटेशन आप ब्लैक से लिख सकते हैं और उसके बाद जो एक्चुअल मैसेज है आप ब्लू पेन से लिख सकते हैं। प्लीज रेड मत यूज कीजिए क्योंकि जनरली टीचर्स रेड यूज करते हैं और तो इसलिए ये वाले कलर्स आप जरूर यूज कर सकते हैं। संदेश के अंदर इधर उधर की बातें ना लिखकर केवल विषय वस्तु पर ध्यान देना अति आवश्यक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप फालतू की बात कोई ना करें, बिल्कुल टू द पॉइंट, बिल्कुल टॉपिक पर फोकस करते हुए बिल्कुल स्पेसिफिक आप बात कहेंगे, इधर उधर की कोई बातें नहीं कहेंगे। तो उदाहरण यहाँ पर जो दिया हुआ है वो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। अब आपको क्वेश्चन क्या दिया है मैं जल्दी से वो दिखा देती हूँ। तो आपको भी इन बातों का ध्यान रखते हुए, ये जो ऊपर आपको बातें बताई गई हैं इनका ध्यान रखते हुए दो संदेश लिखने हैं। तो पहला संदेश आपको लिखना है स्वतंत्रता दिवस पर देशवासियों के लिए शुभकामना संदेश, क्योंकि पंद्रह August आ रही है, स्वतंत्रता दिवस आ रहा है, तो आपको हमारी कंट्री के जो लोग हैं, देशवासी जो हैं, उनके लिए एक शुभकामना संदेश, बेस्ट विशेस का मैसेज आपको भेजना है।
दूसरा आपको बोला है यहाँ पर संक्रामक बीमारियों के प्रति लोगों को जागरूक करने हेतु संदेश। तो आजकल ये जो अगेन जो पेंडेमिक फैला हुआ है, महामारी फैली हुई है कोरोना वायरस की वजह से, तो इसकी वजह से जो कोविड नाइन्टीन की जो बीमारी फैल गई है, ये एक संक्रामक बीमारी है, ये इन्फेक्शियस डिजीज है। तो लोगों को इसके प्रति जागरूक करने के लिए, लोगों को अवेयर करने के लिए आपको एक मैसेज यहाँ लिखना है। तो आइए अब हमने जो आपका सैंपल मैसेजेस, सैंपल संदेश जो हमने लिखा है वो आपको दिखा देते हैं। तो पहला यहाँ पर आपका संदेश है स्वतंत्रता दिवस पर शुभकामना संदेश। तो देखिए कि यहाँ पर हमने ये टाइटल लिखा है, ये संदेश लिखा है। उसके बाद हमने यहाँ एक कोटेशन लिखी है, एक स्लोगन लिखा है, स्वतंत्र स्वतंत्रता भारत की शान है, लोकतंत्र इसकी आन है। इसी तरह से आप भी कोई भी कोटेशन यहाँ पर या कोई गाने के बोल या अच्छी पंक्तियां या कविता आप लिख सकते हैं, जैसे कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा। तो इस तरह की आप और भी यहाँ पर कोटेशंस लिख सकते हैं। फिर आप लिखेंगे दिनांक यानी डेट 15 August 2020, फिर समय सुबह के 6 बजे हमने यहाँ लिखा है। आप चाहें तो कोई और समय भी लिख सकते हैं, लेकिन याद रखिए कि जिस दिन का मैसेज है तो अगर जितनी जल्दी सुबह भेजेंगे बेस्ट विशेस तो उतना अच्छा है, तो इसलिए हमने यहाँ पर सुबह का टाइम लिया है। उसके बाद हम जिसको ये एड्रेस कर रहे हैं, क्योंकि ये देशवासियों के लिए है, तो हम यहाँ लिख रहे हैं प्यारे देशवासियों। आप यहाँ पर प्रिय देशवासियों भी लिख सकते हैं, सिर्फ देशवासियों भी लिख सकते हैं। फिर हमने यहाँ पर देखिए ध्यान दिया है कि 40 शब्दों से कम मैसेज लिखा जाए, तो ये जो यहाँ पर मैसेज आपका लिखा है ये 30 से 40 शब्दों के बीच में है और ये बहुत ही टू द पॉइंट स्पेसिफिक है, तो आपको भी अपना मैसेज ऐसे ही लिखना है, जैसे स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बहुत शुभकामनाएं। इस 74वें स्वतंत्रता दिवस पर मेरी प्रार्थना है कि हमारा देश सभी के लिए भाईचारे, प्रेम, सम्मान और शांति के साथ समृद्ध रहे। आओ हम साथ आएं और मिलजुल कर स्वतंत्रता दिवस मनाएं। और फिर आप लिखेंगे अपना नाम। तो जिसने ये मैसेज लिखा है, जिसने संदेश लिखा है, तो यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे। उसके बाद जब ये सब आप कर ले तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आप यहाँ पर एक बॉक्स बनाएंगे। तो ये बॉक्स बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप बनाएंगे। तो अब चलते हैं आपके अगले मैसेज पर। तो आपका ये जो अगला मैसेज है ये जागरूकता का संदेश है, तो इसलिए हमने यहाँ टाइटल ऐसे दिया है। अगेन ये वर्ड संदेश यहाँ लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हमने यहाँ पर एक स्लोगन दिया है, मास्क पहनना हमारा कर्तव्य है, दूरी बनाए बिना सब व्यर्थ है। तो इसी तरह से आप भी कोई स्लोगन, कोटेशन या कोई पंक्तियां यहाँ लिख सकते हैं। ये कंपलसरी नहीं है ये, ओके, लेकिन क्योंकि आ, आपका मैसेज जो है वो क्रिएटिव होना चाहिए, तो अगर ऐसी कोई लाइंस लिखते हैं तो डेफिनेटली आपका संदेश जो है वो ज्यादा कैची हो, जा, हो जाता है, बहुत बेटर हो जाता है। तो ऐसे ही आप भी कोई जागरूकता के ऊपर या कोरोना वायरस से रिलेटेड उससे लोगों को सुरक्षित करने के लिए कोई यहाँ पर पंक्तियां लिख सकते हैं।
फिर आप फिर से यहाँ डेट लिखेंगे और समय लिखेंगे। फिर आप अगेन, क्योंकि सभी के लिए, सब लोगों के लिए लिख रहे हैं, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं सभी प्रियजनों, या सिर्फ प्रियजनों भी लिख सकते हैं, या मेरे प्रियजनों भी लिख सकते हैं। फिर आप लिखेंगे कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस के स्पर्श और हवा के माध्यम से फैलने वाली संक्रामक बीमारी है। तो कोविड नाइन्टीन कैसे फैलता है? वो कोरोना वायरस को अगर टच करे या हवा के एयर के थ्रू वो फैलने से ये बीमारी फैलती है, इसलिए वो संक्रामक है, वो इन्फेक्शियस है। तो ध्यान दीजिए, मैं आपको बता देती हूँ कि जब हम ये मैसेज लिख रहे थे तो क्या प्रोसेस था। तो पहले मैंने मैसेज लिखा और मैंने पूरा मैसेज टाइप किया तो वो ऑलमोस्ट अराउंड सेवेंटी वर्ड्स का वो बन गया था, क्योंकि मैंने अपने मैसेज में ये सब लिखा था कि कोरोना वायरस जो है वो छूने से या आ, सांस लेने से या छींकने से या खा, खांसने से वो फैल सकता है। अब जब इतने सारे वर्ड्स यूज हुए तो ऑफकोर्स वो वर्ड लिमिट को एक्सीड कर गया। तो फिर मुझे वर्ड्स निकालने पर पड़े, मुझे कुछ वर्ड्स इधर उधर मिक्स एंड मैच करने पड़े, तब जाकर ये चालीस शब्दों से कम का ये मैसेज बना है। और उससे ये फायदा हुआ है कि ये बहुत टू द पॉइंट मैसेज है। तो ये बहुत स्पेसिफिक मैसेज है कि इसलिए जितना संभव हो सके अपने घरों के अंदर रहें, बाहर जाने पर सामाजिक दूरी बनाए रखें, मास्क पहने और सैनिटाइजर का उपयोग करें। और अब आप यहाँ पर मैसेज लिख रहे हैं तो यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे और फिर ये मैसेज लिखने के बाद आप एंड में इसमें एक बॉक्स यहाँ पर बना देंगे। तो उम्मीद करते हैं आपको ये मैसेज राइटिंग समझ आ गया होगा। कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फिर से मिलते हैं अगली वर्कशीट के साथ। Thank you.